फार्मेसी करने के बाद मिलिट्री और Paramilitary Forces में कौन-कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटी है, पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. जैसा कि आप सभी जानते हैं, pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, जो स्टूडेंट चाहे कोई भी सेक्टर से हैं आप, आप डॉक्टरी कर रहे हैं, नर्सिंग कर रहे हैं, आप फार्मासिस्ट बन रहे हैं, उसके बाद भी अगर आपको देश की सेवा करनी है, मिलिट्री और Paramilitary Forces में जाना है फार्मेसी करने के बाद, तो सर कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी है? क्योंकि इस वीडियो को मैंने इसलिए ऐड किया है भैया, 2023 आए, 2023 में काफी कुछ बदलाव हमें देखने को मिला है। और हाँ जी हाँ, इस बार यानी कि नोटिफिकेशन भी आ चुका है, इंडियन Air Force में भी आप फार्मेसी करने के बाद जा सकते हैं। क्या कुछ अपॉर्चुनिटी है इसके बारे में भी मैं इस वीडियो के लास्ट में ऐड करूंगा, जो अभी हाल ही में वैकेंसी आ रखी है। उसके बाद काफी स्टूडेंट का मैसेज था कि सर एक वीडियो ऐसा कंक्लूड कर दीजिए जिससे कि हमें पता लगे कि कौन-कौन से सेक्टर में मिलिट्री और Paramilitary कौन-कौन से फोर्सेस में फार्मेसी के लिए जॉब आती है और अभी आती रहती है, इसके बारे में भी बात बात है। मिलिट्री फोर्सेस में क्या हो गया आपका कि सर जैसा कि आपका इंडियन Army हो गया, सर हमारी Navy हो गई है ना, वायुसेना, थल सेना और जल सेना। तो सिंपल सी बात है भैया, यहाँ पे सिपाही फार्मासिस्ट की वैकेंसी आती है जो कि हमें 2018-19 से ही देखने को मिली है। मतलब पहले इन डिपार्टमेंट मतलब मिलिट्री फोर्सेस में पहले फार्मा स्टूडेंट के लिए थोड़े कम स्कोप थे, क्योंकि यहाँ पे पर्टिकुलर फार्मासिस्ट की वैकेंसी बहुत कम आती थी, बहुत ही रेयर आती थी। बट अभी जो है बहुत ही अच्छी वैकेंसी आ रही है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हम बात कर चुके हैं सिपाही फार्मासिस्ट की वैकेंसी 2019 से हमें देखने को मिली और अलग-अलग जोन से ये रैली के थ्रू जो है वैकेंसी हुई थी और प्रॉपर वे में जैसा इंडियन Army में, Army में भर्ती होती है वैसे ही यहाँ पे भर्ती होती। अब काफी सारे स्टूडेंट का मैसेज होगा या फिर दिमाग में बात आ रही होगी कि सर आप मिलिट्री फोर्सेस की बात करते हैं और हाल ही में हमने अग्निपथ योजना की बात की थी, अग्निपथ योजना के थ्रू आना पड़ेगा। तो स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रहा है, उसी समय मैंने ये वीडियो बना दिया था कि अब फार्मासिस्ट भर्ती कैसे होगी अग्निपथ योजना के बाद। तो जो कोई स्टूडेंट इस बात को लेकर अवेयर नहीं है, इस वीडियो के एंड में इधर ये सारे वीडियो आपको एंड स्क्रीन पे मिलेंगे, एक क्लिक पे आप सभी को चेक कर सकते हैं। सिंपल सी बात है। तो हाँ, ये जो सिपाही फार्मासिस्ट वो कहाँ है सर? इंडियन Army में है ना। किधर है सर? इंडियन Army में ये वैकेंसी है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं Navy फार्मासिस्ट। क्या सर Navy में भी आती है फार्मासिस्ट? जी हाँ, स्क्रीन पे जो मैं आपको वीडियो दिख रहा हूं ये सारे के सारे पुरानी फार्मासिस्ट की वैकेंसी आ चुकी है और हमारे चैनल पे आपको इसके अपडेट मिल चुके हैं। हालांकि वैकेंसी बहुत ही 2022 में कम थी, बट जी हाँ, दो जगह हमें Navy फार्मासिस्ट में वैकेंसी देखने को मिली थी और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट भी होंगे मेरे जिन्होंने ये फॉर्म भी भरा था। ठीक है जी, यहां तक तो बात समझ में आ गई सर, इंडियन Army की बात हो गई, Navy की बात हो गई और लास्ट में रह गया सर इंडियन Air Force में भी आती है क्या? तो जी हाँ, स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रहा है, सात दिन पहले ही हमने इसके बारे में डिटेल में बात की थी। ये भी मेडिकल अटेंडेंट की वैकेंसी आई है फार्मेसी स्टूडेंट के लिए। इसके बारे में इस वीडियो के लास्ट में मैं थोड़ा और ब्रीफ में बताऊंगा क्योंकि इसको लेकर काफी कुछ कंफ्यूजन जो है वो क्रिएट हो रहा है। चलिए यहां तक क्लियर हो गया कि सर मिलिट्री फोर्सेस की मैं बात करूं तो तीनों ही फोर्सेस में फार्मेसी के लिए जॉब अपॉर्चुनिटी है, समय समय पे आती है और जब भी आती है सारा सब कुछ अपडेट आपको कहां मिलता है भाई, Amar Sayar Academy पे और हमारी वेबसाइट www.pharmaaffinity.com। यहां तक तो बात हो गई सर जल सेना, वायु सेना और थल सेना की। अब बात आती है सर Paramilitary Forces, जिसको कि हम क्या नाम से जानते हैं, अर्ध सैनिक बल, है ना। क्या है, अर्ध सैनिक बल जितने भी हैं आपके, यहां पे डायरेक्टली आपकी फार्मासिस्ट की जॉब आती है। काफी बार काफी स्टूडेंट अवेयर होंगे, बीएसएफ में डायरेक्टली फार्मासिस्ट की एएसआई की पोस्ट आती है। कौन सी आती है, ईएसआई की आती है। सर सीआरपीएफ में अभी दो हज़ार तेईस में ये वैकेंसी भी आपको देखने को मिल सकती है। अपकमिंग वैकेंसी के बारे में हमने बात कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट सर असम राइफल में भी यहाँ पे वैकेंसी आती है। ये वैकेंसी आपको दो हज़ार इक्कीस में है ना देखने को मिली थी, इसके बारे में भी हमने बात की थी। यहाँ पे भी आपकी डायरेक्टली फार्मासिस्ट की वैकेंसी आती है। और अभी हाल ही में यानी कि सर दो हज़ार बाईस में आईटीबीपी में भी एएसआई फार्मासिस्ट की वैकेंसी आई थी और इसकी भी काफ़ी सारी, मतलब कि मेरे को मुझे जितना याद आ रहा है लगभग आपकी कितनी चौबीस पोस्टें थी। तो काफ़ी स्टूडेंट ने इसका फॉर्म भी भरा होगा और वो सारे अभी ये सोच रहे हैं सर इसका एडमिट कार्ड कब आएगा। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था एडमिट कार्ड आने में अभी टाइम है और जब भी आएगा अपडेट मिल जाएगी, चिंता नहीं करें, क्योंकि इस भर्ती का प्रोसेस जो है वो थोड़ा समय के अनुसार चलता है, ठीक है जी। तो ये सारी टोटल मिला के आपकी सैनिक और अर्ध सैनिक बल जो है यहाँ पे फार्मासिस्ट के रिगार्डिंग अपॉर्चुनिटी आती है। चलिए, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये हमारी वेबसाइट है www.pharmaaffinity.com, a unit of Amar Sayar Academy. यहाँ पे हमने अपडेट कर लिया था और चैनल पे भी आपको पूरा डिटेल वीडियो मिल गया था कि सर इसकी क्या-क्या एलिजिबिलिटी है। और अभी आप हाल ही में स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे हम टोटली बात कर चुके हैं sir pharma requirement at Indian Air Force, जो कि हाल ही में अभी नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके बारे में टोटली डिटेल में हम बात कर चुके हैं। मैं सीधा इसके नोटिफिकेशन की ओर चलूंगा और जो स्टूडेंट को कुछ कंफ्यूजन है इसके बारे में हम बात करें। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये इसकी ऑफिशियल पीडीएफ जो है वो आपके सामने खुली हुई नजर आएगी। देखिए यहाँ पे इस वैकेंसी को रिगार्डिंग काफी स्टूडेंट का यही कंफ्यूजन था कि सर ये वैकेंसी जो है वो साउथ की तरफ से आई है, तो ये वैकेंसी नॉर्थ की तरफ से कब आएगी, उत्तर भारत में कब आएगी। तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, देखिए दो हज़ार उन्नीस बीस में जब सिपाही फार्मासिस्ट की वैकेंसी आई थी तो हरियाणा जोन से आई थी, राजस्थान से आई थी, मध्य प्रदेश से आई थी, अलग अलग जगह जो है वो रैली होगी। तो आप तैयार रह जाना, ऐसी पॉसिबिलिटी है कि अभी ये साउथ जोन से आई है तो आपके भी रीजन से हो सकता है आपको यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल सके। मैं बोल रहा हूँ हो सकता है देखने को मिले। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है भैया, सीधी सी एलिजिबिलिटी वगैरह सब कुछ यहाँ पे लिखी हुई है कि देखिए यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, सारा सब कुछ डिटेलिंग में यहाँ पे मेंशन था, जैसा कि हम बात कर चुके हैं। और थोड़ा सा मैं ब्रीफली यहाँ पे और बताऊंगा। सर ये वैकेंसी थी क्या? देखिए ये क्या है सर, ये बेसिकली रैली के थ्रू वैकेंसी है सात और आठ फरवरी की, ग्रुप वाई मेडिकल असिस्टेंट, जिसमें कि आपका diploma slash BSc in pharmacy candidate eligible थे। पहली एक्टिविटी क्या थी? फिजिकल टेस्ट की, है ना, फिजिकल बोले तो दौड़ना। सेकंड एक्टिविटी क्या है? रिटर्न एग्जाम देना, रिटर्न एग्जाम में पास होना। रिटर्न में पास हो गए तो एडेप्टिवली फर्स्ट टेस्ट, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं, स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रहा है, डिटेल में हम बात कर चुके हैं। फिर सेकेंडली आपका एडेप्टिवली और फिर आपका मेडिकल अपॉइंटमेंट, मतलब मेडिकल एग्जामिनेशन जो है वो आपका होना है, ठीक है। यहाँ तक सिंपल सी बात है। डोमिसाइल की मैं बात करूँ, एलिजिबिलिटी हम बात कर चुके हैं फार्मासिस्ट के लिए, candidate for diploma and BSc in pharmacy हम बात कर चुके हैं इसके बारे में। डोमिसाइल में देखिए क्या लिखा हुआ है, तेलंगाना और चेन्नई के हिसाब से लिखा है, तो मतलब कि आपका मूल निवास जो है वो किस हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे पॉइंट वाइज अगर आप देखेंगे इसको तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में थोड़ा सा समझाऊंगा। सीधी सी बात है भैया, यहाँ पे पहले तो आपका वेरिफिकेशन, मतलब आपको एग्जाम के लिए क्या क्या लेके जाना है वो सारा सब कुछ, ओरिजिनल मार्कशीट वगैरह, ठीक है। फिर उन्नीस नंबर पे आप देख पा रहे हैं फिजिकल एफिशिएंसी पीएफटी टेस्ट होगा आपका, ठीक है जी। बीस नंबर पे आप क्या देख पा रहे हैं सर, यहाँ पे रिटर्न एग्जाम होगा। इक्कीस नंबर पे एडेप्टिविटी फर्स्ट, सेकेंड और फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन जो है क्या क्या लिखा हो वो सारा आप कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी रिक्वायरमेंट थी, इसमें कंफ्यूज होने की बात ही नहीं है। सिंपल सी बात है, जो भी स्टूडेंट यहाँ पे एलिजिबल है, साउथ रीजन से ये वैकेंसी आई है, तो उस हिसाब से आप पूरा नोटिफिकेशन पढ़ें। और इसके लिए क्या करना है सर, ये एयरमैन की वैकेंसी है तो ये जो है रैली के थ्रू होगी। देखिए यहाँ पे कंप्लीटली डिटेल में मेंशन है, क्या लिखा हुआ है देखिए कि requirement rally from the one February to आठ फरवरी के बीच में ये रहने वाली है। तो ये सारी बातें जो है आपको क्लियर हो गई होगी। अभी भी इसके रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन है तो मैं क्लियर कर चुका हूं, फिर भी आप कमेंट बॉक्स में सवाल कर सकते हैं। चलिए, तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। सेक्टर वाइज आपको कुछ और अपॉर्चुनिटी, करियर अपॉर्चुनिटी, अलग अलग sector wise, pharma industry wise सारा सब कुछ अगर आपको कुछ जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आने वाले वीडियोस में आपको सेपरेट वीडियो मिल सकता है इस टॉपिक के रिगार्डिंग, क्योंकि आपके सवाल और मेरे जवाब। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे informative pharmaceutical news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.